जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, Ctet ने कुछ घंटे पहले एक नोटिस जारी किया था जो आप सभी ने देख लिया होगा। यहाँ पर बहुत सारे बच्चों की एक समस्या आ रही है कि उनका admit card डाउनलोड नहीं हो रहा, या तो एग्ज़ाम सिटी देखने को मिल जाए का सर कुछ भी नहीं आ रहा है, यहाँ अलॉटी नहीं आ रहा है, कुछ बच्चों का आ रहा है तो उनका डाउनलोड नहीं हुआ है। सारी समस्याओं का समाधान इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। देखिएगा, सबसे पहले यहाँ पर नोटिस में आपको ये बता दिया गया है कि जो सी Ctet की परीक्षा है ना दोस्तों, वो 28 दिसंबर से शुरू होगी, महीनों चलेगी दोस्तों। महीनों का मतलब है 7 फरवरी 2023 तक जो है इस परीक्षा को ऑनलाइन कराया जाएगा। उसका रीज़न ये है कि 35 से 40 लाख बच्चे एक बहुत बड़ी संख्या में देखा जाए तो ये परीक्षा देखिए, अब जिनका नहीं आ रहा है उनकी भी समस्या सुनिएगा। 28 तारीख से शुरू है, 29 को जाएगा, फिर बीच में एक लंबा गैप मिलेगा, फिर जो है परीक्षा नहीं होगी। 9, 10, 11, 12, 13 को आ जाएगा, फिर 14, 15, 16, 17 को यहाँ पर गैप मिलेगा, 16 को गैप मिलेगा, 17, 18, 19, 20 को यहाँ पर एग्ज़ाम होगा। अब देखिए, ऐसे होते होते ये जनवरी में भी होगा, जनवरी लास्ट में भी होगा, फिर ये जो है शुरू होगा एक तारीख यानी एक फरवरी को एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा। दो को होगा, तीन को होगा, चार को होगा, छः को होगा, सात को, यानी अंतिम एग्ज़ाम ये सात फरवरी तक जाएगा। अब बात आ रही है उन बच्चों की कि जिनका जो है admit card डाउनलोड हो गया है या जिनका एडमिट कार्ड सिटी जो है दिख गया है, जिनका नहीं दिखा है तो वो बच्चे परेशान है कि हमको एग्जाम देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर अल्फ़ाबेट के द्वारा, देखिए सुनिएगा, यहाँ पर लिखा है चूंकि परीक्षा केंद्र एवं परीक्षा तिथि का आवंटन रैंडम बेसिस पर किया जाता है, अतः परीक्षा शहर में जो है क्या है तारीख बदलने का अनुरोध भी आप करोगे या करेंगी तो भी नहीं होगा। दूसरी चीज़, बच्चे ज़्यादा हैं तो इनका सिस्टम जो है थोड़ा सा क्या है इनको लगाना पड़ता है। जो जो यहाँ पर जो जो उस दायरे में आ रहे हैं उनका admit card, उनका एग्ज़ाम सिटी, उनका सेंटर वगैरह यहाँ दिखा दिया जा रहा है। लेकिन जिनका नहीं आ रहा है उनकी सबसे बड़ी समस्या ये है कि वो परेशान हो जा रहे हैं। उनकी समस्या का समाधान ये है कि आपको इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि पेपर सात फरवरी तक चलेगा। आप समझिए तो सात फरवरी तक पेपर चलेगा। जिनका नहीं आ रहा वो 24 घंटे में देख लें, 48 घंटे में देख लें। अगले कई हफ्तों में आपका यहाँ पर एग्ज़ाम कुछ बच्चों का हो जाएगा और कई हफ्तों में आपका एग्ज़ाम बाद में भी आएगा। तो सात फरवरी तक एग्ज़ाम है, टेंशन का है लेने का, है ना, पढ़ाई करने का। तो उम्मीद है कि आप सभी बच्चे यहाँ पर चीज़ों को समझ रहे होंगे। कोई भी डाउट है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो।